I do not know which of us got into the carriage first लेखा कहता है मैं नहीं जानता कि हम मैंसे कौन पहले carriage में गुसा carriage मीन होता है डिबबा, rail के डिबबे को हम carriage बोलते हैं इंडीड दरसल I did not know he was in the carriage at all for some time अब लेखा कहता है बास्तों मैं यह भी नहीं जानता था कि कि वो कुछ समय से पहले से भी वहाँ carriage में था It was the last train from London to a Midland town यह अब लेखा जिस train से यात्र कर रहा है वो last train होती है London से लेकर Midtown के बीच जो London से Midtown Midland की ओर चलती है Midland town की ओर तो it is अब है तो it was last train from London to a Midland town कि बास्तों में यह जो train है वो एक stopping train है जगे जगे रुकने वाली An infinitely leisurely train infinitely मतलब एक अनिशित रूप से फुरसत वाली train है कहने का मतलब है लेखा का कि बहुत धीरे धीरे चलती है हर जगे रुकती है One of those train which give you an understanding of eternity कि उन ट्रेनों मैंसे एक train है जो आपको अनन्तता का एहसास कराती है अनन्तता का एहसास कराने का अर्थ है कि इतना सुलो चलना कि लगे कि अभी यात्रा बहुत है अभी बहुत है जब यह चलती है बट एज भी स्टॉप एड़ सब अर्वन इस्टेशन लेकिन लेखा कहता है जैसी हम हर एक इस्टेशन पर रुकते हैं जो सब अर्वन इस्टेशन का मतलब होता है जो इस्टेशन होती जो उप नगरी इस्टेशन यानि काफी लंबे रूट में छुट छोटी स्टेशन होते हैं उनको सब अरवन इस्टेशन बोलते हैं तो वहाँ ट्रेन हर एक इस्टेशन पर रुखती है तो ट्रेवलर्स अलाइटिन वन्स तो एक-एक दो-दो करके जो यात्ती होते हैं वो उतरते हैं ट्रेंज से एंड वाइद टाइम भी हैड लेफ्ट दा आउटर रिंग आफ लंदन बहाईड और उस समय तक लिखा कहता है कि हम कि जब अरवनिस्टेशन खता हूए तो उसके बाद आउटर रिंग जो होती आउटर कहने का इधर अर्थ है कि जो लंदन का जो बाहरी छेत्रे जो ृंड है पूरे लंदन को ग्रह हुए एन कहने का अर्थ है जो सीमा छोठे जब जैस के जैसे के ठर्म नेकलते लेखक यहां यह कहना चाह रहा है कि वो अकेला बसता है पूरी ट्रेन में तो there is a pleasant sense of freedom about being alone in a carriage that is jolting noisily through the night अब लेखक कहता है कि there is a pleasant sense of freedom कि बड़ा स्वहावना अनभव है स्वतंत्र होने का about being alone in a carriage कि डब्बे में अकेले होना एक अपने आप में एक स्वतंत्ता का स्वहावना अनभव है that is jolting यानि उस डब्बे में जो जटके ले रहा हो noisily आवाज करकर दे थ्रो रहा है पूरी रात जटके आवाज ले लेकर चल रहा हो it is liberty and understand in a very agreeable form बड़ी अन्रेश्टेंड मीन बड़ी आराम की अवस्था और लिवर्टी एक सुतंता की अवस्था होती है एक स्विकार रूप में तो you can do anything you like अब लेखा कहता है क्योंकि ट्रेंड में वो अकेला है एक अच्छी अन्भव की चीज है और जब हम अकेले होते हैं बड़े आराम में होते हैं तो लेखा कहता है you can do anything you like आप वो प्रतेक चीज कर सकते हैं जो आप चाहें you can talk to yourself as loud as you please आप अपने आप से बात कर सकते हैं जितना तेज आप चाहें आपको लगे and no one will hear you कोई भी आपको सुन नहीं सकता क्योंकि आप अकेले हो आप तो you can have that argument out with Jones and roll him triumphantly in the dust without fear of a counter stroke अब लेखा कहता है you can have the argument out with Jones एक जोन एक imaginary person है लेखा साइद लेखा एक किसी imaginary person एक काल्पनिक वेक्ति को यहां लेता है कि आप Jones के साथ बहस भी कर सकते और उसको roll भी कर सकते यानि पटक भी सकते विजयपूरवक धूल में यानि उसको धूल भी चटा सकते without fear of a counter stroke कि बिना किसी भायके कि वो बदले में प्रहार करेगा you can stand on your head and no one will see you आप practice of golf stroke or golf stroke की practice भी कर सकते और play marvels on the floor या फिर फर्स पर आप कंचे भी खेल सकते without let or hindrance बिना किसी की रुकावट या बाधा कि hindrance mean बाधा you can open the window or shut it without provoking a protest लो आप खिड़की को खोल सकते बंद कर सकते without provoking provoke mean होता है भड़काना बिना कोई protest mean होता है ब्रोध बिना किसी ब्रोध को भड़काए हुए आप मतलब कोई आपका ब्रोध भी नहीं करेगा आप खिड़की को बंद कर सकते और खोल सकते हैं you can you can open both windows और आप दोनों खिड़की को खोल सकते बंद कर सकते indeed you can go on opening them and setting them as a sort of festival of freedom यहां तक की बास्तों में आप यह भी कर सकते कि दोन खिड़की को खोले और ऐसे खोले और बंद करें कि जैसे कोई एक तेवार मना रहे हो सवतंता का एक प्रकार का ठीक you can have any corner you choose आप किसी भी corner में जाके बैठ सकते या आप कोई भी corner चुन सकते हैं and try all of them in turn या एक एक करके हरे को try कर सकते हैं you can lie at full length on the cousins अब जो cousins होता है ट्रेंड में जो सीटे होती हैं उनको cousins बोलते हैं आप cousins में full length में लेट भी सकते हैं and enjoy the luxury of breaking the regulations and possibly the hurt of Dora हर्चे लो अब यहां लेखा कह रहा है कि आप enjoy the luxury of breaking the regulations कि आप उस विलास्तिता का भी अनभाव कर सकते हैं यानि जो regulation से जो नियम कानून है possibly the hurt of Dora का मतलब है defense of realm act यानि छेत्रिये सीमा सुरक्षा अधिनियम है चेत्रिये defense of realm act यानि छेत्रिये सीमा अधिनियम उसका भी आप हर्ट तोड़ सकते हैं यानि कहने का अर्थ है जहां लेखा जिस देश का निवासी वहां डोरा नाम का एक act चलता है एक अधिनियम चलता है defense of realm act उसको भी तोड़ सकते हैं यानि उसके दोरा भी केवल यह नहीं जान पाएगी कि उसके हर्ट को तोड़ा जा रहा है उसके नियमों को तोड़ा जाता है यू हैव एसकेप इवन डोरा आप और उससे बच भी सकते हैं बच भी सके हैं आगे देखें on this night I did not do any of these things अब लेखा कहता है हाला कि हम अकेले होने पर train में कुछ भी कर सकते हैं जो हम चाहें लेकिन लेखा कहता है कि मैंने on this night I did not do any of these things लेखा कहता है उस रात लेकिन मैंने कुछ भी वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं किया जो मैंने अभी कहा देड़ नोट हैपन टू ओकर टू मी और नहीं ऐसी कोई घटनाय मेरे साथ हुई what I did अब ज ट्रेन से उतर गया तो I put down my paper मैंने अपना paper नीचे रखा instead my arms and my legs मैंने अपने हाथ और पैर फैलाए इस्टोट अब खड़ा हो गया and looked out of the window on the calm summer night उस गर्मियों की ठंडी राती में मैंने खिर्की से जहां का बाहर लोकाउट किया through which I was journing उस खिर्की से जहां मैं यात्र कर सब्सक्राइए रहा था नोटिंग दा पेल रैमिनिसेंस ऑफ डी त्यांजी अब लेखा कहता है मैंने जब खिर्की से बाहर देखा तो नोटिंग्ट करते हुए मैंने ध्यान किया, the pale reminiscence, यानि धुंदली होती, pale मतलब होता है हलका पीला, जो हलकी पीली जो यादे थी, reminiscence दिन भर की यादे थी, जो that still lingered in the northern इस्त्राई, अब लेखागी ये सोच रहा है कि मैंने खिर्की के बाहर उत्री आकास में जहाका, जो दिन भर की यादे थी, कि वो मुझे उस आकास में दिखाई दिया, उनकी जलक मिली. Cross the carriage, फिर मैंने अपने डिब्बे को cross किया and looked out of the other window और दूसरी खिर्की से जाका बाहर. Lेटा सिगार, एक cigarette जलाई and sit down and begin to read again. और फिर से पढ़ना सुरू कर दिया. It was then that, ये तभी वह समय आया कि I became aware of my fellow traveler. लो, अब मुझे अपने fellow traveler के बारे में जान कर रही हूँ. मैं जाकरूप हूगा, मुझे पता चला कि कोई और भी है मेरे साथ. He came and sat on my nose. वो आया हो मेरी नाक में बैठ गया. He was one of those wingi, nipi, intribute insect that we call vaguely mosquitoes. अब वो एक विंगी पंखो बाला निपी मतलब निप मीन होता है चुबना अब जो चुब है, बैठने पर जो चुब सरा था, intribute means निरलज, द्रष्ट कीडा था, that we call, जिसको हम लोग आइस पस्टूप से साइड मॉस्कीटो बोलते हैं, मच्छर. मैं उसको अपनी नाख से उड़ा दिया, and he made a tour of the compartment, उसने पूरे डिबबे का एक तूर लगाया, and investigated its three dimension, उसने तीन dimension में investigate किया पूरे compartment को, तीन dimension मतलब का मतलब आगे पीछे और उपर निचे, उपर, इसके बाद, visited each window, फिर्तियक बिंडो पे घुमा, फिलेटर राउं दे लाइट, लाइट के चारो फिलेटर हुआ, यानि उसने वो फड़ फड़ाया, decided that there was nothing so interesting as that large animal in the corner, और उसने finally, he decided कि कोई भी चीज अब interesting इतनी नहीं थी, जितना वो large animal in the corner, यानि कोने में बैठा हुआ विसाल जानवर, अब विसाल जानवर इतर लेखक ने स्वाइम को कहा है, कि मच्छर के लिए वो स्वाइम को अपने आपको जानवर कहते हैं, कहते हैं कि वो सब जगे उसने घूमाया, पूरे light के चारो फरफरा लिया, हर एक विंडो में चला ग लिए, I flicked him off again, मैंने फिर उसको उड़ा दिया, लेखक बोलता है, he skipped अबे, वो बच निकला, तुक एंदर जौंट, राउं दा कमपार्टमेंट, फिर एक दूसर राउं लगाया, उसने कमपार्टमेंट का, रिटर्न लॉटा, एंड सीटें इंसल इंपूदेंटली on the, on the back of my head, और अपने आपको उसने बैठा दिया, यानि बैठ गया, बड़ी निदलजितापूरवग, मेरे हाथ के पिछवाले में बैठ गया, it is enough, I said, मैंने का, आप तो हद हो गई, कि दयालूता की भी हद होती है, उदार्ता की भी कोई हद होती है, twice you have been warned, तुमको दोबार warned किया गया, and I am someone in particular, और ये मैंने का, मतलब लेखा कि ये कहनी कोसिस कर रहा है, मच्छर से, ये हद हो गई, उदार्ता की भी एक limit होती है, तुमको दोबार warned किया गया, twice you have been warned that I am someone in particular, और मैंने कहा कि मैं कुछ विस्येस हूँ, अपने आप में someone कोई विस्येस वेक्ती हूँ, that my august person resent the tickling impertinence of strangers, कि अगर कोई वेक्ती मुझी थोड़ा सा भी परिसान करे तो मेरी ये, मतलब मेरी सान को इसमें वो होता है, अपमान समझता हूँ, मैं इसका resent, अपमान समझता तो I assume the black cap, अब लेखा कहता है मैंने black cap, assume की, लेखा कप स्वयम को एक जज मान लेता है, black cap, assume करने का मतलब है, स्वयम को जज मान लेना, I condemn you to death, लेखा कहता है मैं तुम्हें मृत्यू की सजा देता हूँ, justice demands it, निया इसकी मांग करता है, and the court awards it, और नियाले इसका सम्मान भ यानि दोस्त बहुत हैं, बहुत सारे तुम पर दोसा रूपन है, you are a background, पहला दोसा रूपन यह है कि तुम एक आवारा हो, फिर you are a public license, तुम लोगों को तंग करने बाले हो, you are a traveler without a ticket, और आप एक ऐसे यात्री हो, जो मेना ticket की यात्र कार, you have no meat coupon, तुमारे पास कोई meat coupon भी for these, and many other misdemeanors, और भी अपराधों के लिए, और भी अगलतियों के लिए, इन के लिए और भी अन कई गलतियों के लिए, you are about to die, अब तुम लगबग मरने वाले हो, I struck a swift, lethal below with my right hand, अब लेखा कहता है, मैंने प्रहार किया, strike mean होता, प्रहार करने, strike a second form is struck, a swift mean तेज, lethal mean घातक below mean मुक्के से मैंने प्रहार किया, अपने दाएं हाथ के मुक्के से घातक प्रहार किया, he dodged the attack, dodged mean होता है, चत्राई से बच निकलना, attack से, मतलब मेरे attack से, वो चत्राई से बच निकलना, with an insolent ease, बड़ी बद्तमीची भरी शुवधा से, यानि बड़ी आसानी से, बड़ी personal vanity was around, लेखा कहता है, मेरी स्वयम का गर्भ, यानि vanity मतलब दंभ या अहंकार, अब जाग गया, I lunged at him with my hand, with my paper, अब वो कह रहा है, मैंने उस पर प्रहार करनी कोशिच की, अपने हाथ से, अपने paper से, I jumped on the seat and pursued him, मैं अपनी seat पर बैठ गया, और मैंने उसका पीछा किया, round the lamp, lamp की चार ओर, परसी मतलब आगे बढ़ा देना, उसको, मतलब ऐसे, तो I adopted tactics of phenyl killing, phenyl killing में बिल्ली जैसी चाला की मैंने, की चालें अपनाई, लेखा कहता है, अब मैंने उसको थोड़ा परिसान करने के लिए, बिल्ली जैसी चाला की अपनाई, वेटिंग तिल he had elided, और उस तक पहुझनी एकोसिस की, striking with a sudden and terrible, और मैंने सोचा कि मैं बड़े उससे, खतरनाक तरीके से, या बड़ी तेजी से, उस पर attack करूँगा, ऐसा करने के लिए मैंने, इंतियार किया उसका, तो लेखा कहता, it was all in vain, अब ये सब कुछ बेकार था, he played with me, वो तो मेरे साथ खेला, यानि उसने मेरे साथ खेल कर रहा था, openly खुलके and ostentatiously, वो बड़े दिखावा पूर, दिखा दिखा कर मेरे साथ खेल कर रहा था, lie का skillful method or financing round and infuriated will, जैसे कोई क्रोधित सान होता है, वो कोई skillful method or मतलब सान से लड़ने वाला वैक्ती होता है वो किस तरी बड़े कलात्मक तरीके से उस क्रोधित सान को अपने काव में करने के लिए उसके साथ खेलता है, बैसी उसने मेरे साथ openly खेला, it was obvious that he was enjoying himself, अब ये भी clear था विलकुल कि वो स्वय में आनल दे रहा है, that it was for this, that he had disturbed my repose, और चुकि ये सब इसलिए था, कि उसने म आनाम में खलल डाली, यानि मेरे आराम को disturbed किया, he wanted a little sport, वो थोड़ा खेलना चाहता था, and what sport like being chased by this huge lumbering bind mill of a creature, और ऐसा खेल, कि जिसमें वो चाहता था कि मैं उसको chase करूँ, कि ये huge, बिसाल, भारी भर कम, lumbering mean भारी भर कम, और bind mill mean जो पबंचक्की होती हो उस जैसा, अब अच्छर की लिए तो मनुष्यक bind mill जैसा लगा देखने में, तो लेकर कह रहा है, भारी भर कम bind mill, जैसा कोई प्राणी, मैं उसके लिए जो हूँ, वो मुझसे चाहता था कि मैं उसका पीछा करूँ, यानि मुझसे खेल करना चाहता था, who tasted so good, and seemed so helpless, and so stupid, जिसकी नज़र मे मैं बहुत एक टेस्ट वाला व्यक्ति था, यानि उसके लिए बहुत अच्छी टेस्ट का था, और मैं उसके लिए उसको मैं बहुत असहाय प्रतीत हुआ, मुर्क प्रतीत हुआ, I begin to enter into the spirit of the fellow, अब लेकर कहता है, मैंने शुरू कर दिया उसकी आत्मा में घुसना, यानि उ He was developing into a personality, कि अब मेरे लिए वो एक personality, एक व्यक्तित्त के रूप में develop हो रहा है, an intelligence that challenged the possession of this compartment with me on equal terms, और एक ऐसे बुद्धिमान के रूप में, बहुत धिक व्यक्तित्त के रूप में कि जो challenge जिसने किया अपने अधिकार को, इस compartment में ये चैलेंज किया कि मेरा भी अधिकार है पर बराबर बराबर से लेखक के साथ, तो I felt my heart barbing towards him, मैंने सोचा मेरा हर्दय, मैंने अनभव किया कि मेरा हर्दय उसके प्रती थोड़ा पिखल रहा है, and the sense of superiority fading, और जो मुझ में मनुष्य जनित जो स्रेष्टा का भाव है कि मैं मनुष्यू तो स्रेष्ट हूँ, ये अब लेखा कहता है, how could I feel superior to a creature who was so manifestly my master in the only competition in which we had ever engaged, अब लेखा कहता है, how could I feel superior to a creature, मैं इस प्राणी से अपने आपको कैसे superior message करूँ, जो, who was so manifestly, जो बहुत इस फ़स्ट रूप से my master है, मेरा मालिक है, एक टाइप से गुरू है, कि देखो तो, in the only competition in which, कि एक मात्र उस प 30 परदा, कभी मैंने किसी प्राणी के साथ नहीं देखी, कि जो मुझसे बरावर से अपने अजिकार की मांग कर रहा है, कि मेरा भी हाखे डब्बे में बरावर, compartment में, आगे, why not be magnanimous, magnanimous again, अब लेखाक स्वहम से कहता है, क्यो ना फिर से दयालू हो जाया जाया, पुना, इन इन उच्च गुणों की अनुपालन में, I could recover my prestige, मैं अपने सम्मान को पुना, पा सकता हूँ, at present, बर्तमान में, I was a ridiculous figure, अब चुकि बर्तमान में, तो मैं उसके लिए ridiculous, यानि एक मजा की अपूर, यानि उपहास का एक विक्तित्त हूँ, उपहास वाली चीज हूँ, figure ह I think for laughter and derision, कि एक ऐसी चीज जिसका मजाक उड़ाया जाए और जिसका उपहास किया जाए, by being merciful, अब लेखा कहता है कि लेकिन दयालू होकर, I could reassert the moral dignity of man, कि मनुष्य के नयतिक सम्मान को में reassert कर सकता हूँ, पुना इस्थापित कर सकता हूँ, पुना पा सकता हूँ, and go back to my corner with honor, और मैं बड़े सम्मान के साथ कौने में जाके पुना बैठ सकता हूँ, I withdraw the sentence of death, लेखा कहता है मैं अब म्रत्यु दंड को खीचता हूँ, बापस लेता हूँ, जो मैंने म्रत्यु दंड की तो मैं सजादी उसको बापस लेता हूँ, I said, मैंने ऐसा कहा, returning to my seat, अपनी seat पर ताल देना, but I can reprieve you, I do it, मैं तुम्हें छमा कर सकता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ, I took my paper, and he came and sat on it, लेखा कहता है मैंने अपना paper लिया, वो आया और उस पर बैठ गया, फूलिस फैलो, लेखा कहता है मूर्ख साथी, I said, मैंने कहा, लेखा कहता है मैंने कहा, मूर्ख साथी, you have delivered yourself into my hand, लो, तुमने अपने आपको मेरे हाथों में डिलिवर कर दिया, सौप गया, I have, I have, but to give this respectable beakly organ of opinion, I smack on the both, both the covers, and you are a cop, लेखा कहता है, लेकिन मेरे पास तो है य लेखा कहता है, बस मैंने ऐसा किया, कि उन पन्नों को मिलाया, एक दम से एक मतलब अचानक से प्रहार किया कि तुम क्या हो जाओगे, लास्ट में बदल जाओगे, neatly, sandwiched between an article on P-step and another on the modesty of Mr. Hughes, अब हो कहरा है, यह जो आर्टिकल है, जो दौनों पेजों में है, एक इस तरफ बाले, दौनों तरफ बाले पेजों में है, अखवार के दौनों पेजों में, उन आर्टिकल के बीच में तुम सेंडविच की तरफ एक लास हो जाओगे, यानि सेंडविच बन जाओगे, अगर मैंने दौनों को स्मैक कर दिया, लेकिन कहता है, लेकिन कहता है, मैं ऐसा नहीं करूँगा, I have reprieved you, मैं तुम्हें छमा कर चुका हूँ, तुम्हारे सजा को टाल चुका हूँ, I will satisfy you that, मैं तुम्हें इस बात से संतुष्ट करूँगा, कि when this large animal, यानि ये विशाल प्रानी, यानि मैं स्वयम, कहता है, मैं स् इसके अत्रेक तो और ये भी है, कि मैं मेरी और एक्षा नहीं है, तुम्हें मारने की, थुरो knowing you better, चुकि मैं तुमको पहुच्ची से जानकर, अब जान गया, तो I have come to feel, अब मुझे ये अनभव होगा, या मैं इस अनभव से आया, कि sell eyes से, अम मैं तुम से ये कहूँगा, कि a sort of affection, अब मैं जो अनभव हो में ये कहूँगा तुम से, कि a sort of affection for you, एक प्रकार का प्रेम तुम्हारे लिए है, I fancy, मैं सोचता हूँ कि, यानि मैं कल्पना करता हूँ कि St. Francis, एक जो संथ हुए है, एसाहियों में St. Francis, बहुत पहुचिए संथ हुए है, who have called you little with us, साइध उन्होंने, who would have called you little with us, साइध उन्होंने तुम्हे अपना लिख कहता है, I fancy that St. Francis would have called you little with us, कि साइध सेंड फ्रांसिस ने तुम्हे अपना छोटा भाई कहा होगा, I cannot go for as that in Christian charity and civility, अब charity मीन होता है, उदारता या दान और civility मीन नागरता, अब मैं Christian, Christian लोगों की उदारता तक वहां तक तो खर नहीं पहुंच सकता, but I, मतलब लिखा कहने का मतलब में वहां तक तो दया तुम पर नहीं कर सकता, but I recognize a more distant relationship, लेकिन मैं मानता हूँ कि हमारे बीच में एक सुदूर, दूरस्त, एक relationship है, Fortune has made us fellow travelers, on this summer night, इस गर्मियों की रात में भाग ने हमें एक दूस है, and you have entertained me, और तुमने मेरा मनुद्यन भी किया, the obligation is mutual, अब जो कृताग्यता है, एक दूसरी प्रती, जो कृताग्यता का भाव वो mutual है, परसपर है, यानि एहसान मानने का जो भाव परसपर है, मुझ पर तुम्हारा एहसान, तुम पर मेरा एहसान, मुझे तुम मैं रूच fundamental fact, that we are fellow mortals, और आधार बूत तत्त पे अगर देखा जाया, तो अभी यह पाया जाता है, कि हम एक fellow travelers हो गए, fellow mortal, यानि साथी हो गए, mortals मीन मरंसी, वे वे वैक्ती जो मरते हैं, mortal मतलब, अब तुम भी एक समय मरोगे, मैं भी एक समय मरूगा, तुम fellow mortals हो गए, लेखक ये दौनों को fellow mortals बोलता है, तो the miracle of life is earth in common, अब हम में जो जीवन का जो चमतकार है, miracle है, जो रहष है, वो common है, it's mystery too, और ये इसका रहष भी common है, I suppose, मैं सोचता हूँ, you don't know anything about your journey, लेका कहता है, या दपी, मैं ये मानता हूँ कि तुम कुछ भी अपनी यात्रा के बारे नहीं जानते हैं, तुम नहीं जानते हैं कि हम train में यात्रा कर रहे हैं तौनों, I am not sure that, हलाकि मैं sure तो नहीं हूँ, कि I know much about mine, लेकिन मैं sure तो नहीं हूँ इस बात पर, लेकिन कहता हूँ कि मैं अपने बारे में ज्यादा जानता हूँ, we are really, हम बास्ता हूँ में, when you come to think of it, जब तुम इस चीज को सोचोगे, a good deal alive, मेरे साथ एक जैसा, तो just appreciations, कि हम दोनों, मतलब जब तुम मेरे जैसा सोचोगे, तो यह पाओगे कि हम दोनों क्या हैं, just appreciations, बूत प्रेतों की तरह हैं, that are and then are not, जो अभी हैं और तब नहीं रहेंगे बाद में, and coming out of the night into the lighted carriage, इस जग मगाती हुए डिबबे में हम लोग बाहर आये हैं रात में, and fluttering about the lamp for a while, and going out into the night again, अब लेखक यहां अपनी और उसकी तुलना एक ऐसे प्रानी से करते हैं, यानि मच्छरों से ही कर देता है, कि जो यह लेखक यह बतानी को से कर रहा है, कि संसार में, जैसे मच्छर है, आता है, और light के पास आया, फरफडाया, और फिर अंधेरे में कहीं भी लीन हो गया, तो लेखक बैसे अपनी लिए भी कहता है, कि हम दौने एक जैसे हैं, तो मैं ऐसा करते हो, carriage की light के चारोर फरफडाते हो, और फिर बाके जाके अंधेरे में, लीन हो जाते हो, कहीं चले आते हो going out into the night again, side perhaps, लेका कहता है, ठीक बैसे ही मैं भी हूँ, मनिश भी ऐसे ही होता है, कि वो जन्म लेता है, पूरे संसार में विश्रण करता है, और फिर जाके, किसी मृत्यों के बाद किसी अंधेरे में खो जाता है, आगे, going on tonight, sir, said a voice at the window, अब खिडकी पर कोई आवाज लगा कर कहता है, going on, कि आप और आगे जारी रखेंगे यात्र अपनी आज राद सर, स्रीमान जी, कि आप और आगे जाना है, तो it was a friendly potter, अब friendly potter, लेखक ने इसको friendly potter कहा, friend potter नहीं कहा, friendly कहा, यानि मित्रवत, एक कुली, एक ऐसा कुली, जिस train से लेखक हमेशा यात्र करते हैं कि जो लेखा को एक हिंट देती है that this was my station ये हिंट था इस बात का संकेत था उसकी आवाज कि उनका station आज चुका है क्या आपको और कहीं जाना है तो लेखा कहता है इस पर I thanked him and said मैंने उसको धनवाद दिया और कहा I must have been doging साइद में जरूर से सो गया होँगा दोज मीन होता उंग्याना मुझे उंग लग गई होगी नीन लग गई होगी and seeing my seizing my hat and stick seizing my hat and stick seizing my hat गिरे डाला यानि अपनी hat, टोपी और चड़ी को मैंने उठाया and I went out into the cool summer night उस ठंडी गर्मियों की रातों में बहार निकला डिब्बे से as I close the door of the compartment अब जैसी मैंने अपने compartment का door बंद किया तो I saw मैंने देखा my fellow traveler fluttered round the lamp की जो मेरा सहयात्री था वो उस lamp के चारो fluttering कर रहा था फरफडा रहा था यानि घूम रहा था चारोड तो इस तरीके से हमारा second chapter finished हुआ है